किशोरी लाल जी के बेटे रागव की शादी की बात जगा जगा चल रही थी, लेकिन किशोरी लाल जी को कोई लड़की पसंदे नहीं आ दे थी, और उसकी एक ही वज़े थी किशोरी लाल जी का लालची होना, उनको लड़की वालों से मोटा दहिर चाहिए था, और इसी चक् एक दिन वो एक बहुत पैसे वाले की घर अपने बेटे का रिष्टा लेकर पाजे उस आदमी का नाम था ओम प्रकाश देखे किशोरी लाल जी, मेरी एक ही बेटी है और मेरी सारी संपती, जायदाद, सब कुछ मेरी बेटी नैना का ही है पापा, नाम से लगता है बहुत खुबसूरत होगी कितना अच्छा नाम है ना, नैना ओ, वसे बहुत तो सही है आपकी अब इतना पैसा है, जमीन जायदाद है एक लोती बेटी, आप भी क्या करेंगे, सब को जूसे ही देंगे ना बिल्कुल ठीक पैजान आपने, बस बेटी की शादी और सारी जायदाद उसके नाम पापा, बिना दे के हाँ कर दीजिए न, इतना अच्छा रिष्टा फिर का मिलेगा माला माल हो जाएंगे हम मैं अपनी बेटी को बुलाता हूँ अरे, नहीं, नहीं, आपकी बेटी का नाम नैना है, सुनकर ही लगता है, बहुत सुन्दर होगी रहने दीजिए अंकल, मैं तो आपकी बेटी के नाम से इतना खुश हो गया हूँ कि उसे बिना दे के शादी करने को तयार हूँ अब तो मैं उसका चैरा सीधे शादी के बाद ही देखूंगा और इस तरह, रागव नैना का चैरा नहीं देखता और उससे शादी कर लेता है शादी के बाद अपने सुहाग रात पर जब रागव नैना का घुंगट उठा कर देखता है तो नैना की आँके बंद थी कितने खुबसूरत हो तुम नैना जरा अपनी आँखे खोलकर मेरी तरफ देखो तो सही नई मुझे शर्म आती है अरे मैंने तुम शादी से पहले भी नहीं देखा और अब अगर तुम आखे खोलकर मुझे देखोगी भी नहीं तो मुझे अच्छा कैसे लगेगा इससे पहले की नैना अपनी आखे खोल कर रागो की तरफ देखती अच्छानक से लाइच चले गए और रागो नैना को पूरी तरह से देख भी नहीं पाया अगले सुबर नैना रागो के लिए नाश्ता बना कर लेकर आई अरे ये क्या आदा पराठा सीखा हुआ है और आदा बिल्कुल कच्छा ये तुमने क्या किया ना बहुँ तुमने क्या आदा पराठा तवे से नीचे लटका कर रखा था जो आदा सीखा है और आदा कच्छा मुझे जितना दिखीगा उतना ही तो सीकूँगी ना पापा जी जहां-जहां मुझे नजर आ रहा था वहां मैंने सीक लिया जहां-जहां नहीं दिखा वहां कच्छा रहा गया होगा इसका क्या मतलब है? ये कैसा मसा कर रही है तुम? अरे बहु तुमने इतना लंबा गुंगट क्यों लगाया हुआ है देखो हमारे घर में बहुँओं को बेटी की तरह रखा जाता है और पिर तुम तो इतना सारा माल लेकर आई हो देखो ये गुंगट डाल कर रखने के कोई ज़रूत नहीं है हाँ नैना पापा जी ठीक कह रहा है तुम तो आराम से रहो अपना इगर समझो नैना अचानक से अपना गुंगट उठा लेती है अरे ये क्या पापा नैना की तो एक आँख फूटी हुई है नाम से नैना लेकिन ये तो कानी बहु निकली मेरे साथ दोखा हुआ है दोखा बना दिखा है अपनी कानी लड़की मेरे जंग भ्यादी मुझे कानी बीवी नहीं चाहिए मुझे अभी ये ओम प्रकाश्ची से बात कनी पड़ेगी आखिर उन्होंने मेरे साथ ऐसा किया क्यूँ कि अरे आप लोगों ने ही तो पापा से कहा था कि आप लोग शादी से पहले मुझे देखना नहीं चाहते अब मेरे पापा पर क्यों इल्जाम लगा रहे हैं अरे लेकिन उन्हें बताना तो चाहिए तारा कि तुम कानी हो एक आंक से तुम्हें दिखाई नहीं देता किशूरी लाल और रागव नाराज उकर उम प्रकाश को अपने घर बुलाते है पापा जी ये आपने क्या किया शादी से पहले बताया क्यों नहीं कि नैना के आँखों में परिशानी है अरे आप भी ने तो लड़की देखने से मना कर दिया था अरे लेकिन आप बता तो सकते थे आपको तो हमारी बेटी की प्रापर्टी चाहिए थी वो भी पूरी की पूरी अब क्या हुआ अगर उसे आदा दिखाए देता है प्रापर्टी तो आपको पूरी मिल गई ना और यह क्या बात हुई मेरी शादी प्राउपटी से नहीं आपकी बेटी से हुई है अब ये तो पहले सोचना चाहिए था तब तो मेरी प्राउपटी देखकर तुमारे जबान लप-लप आ रही थी लेकिन मैं कानी लड़की को अपने बीवे बना कर नहीं रख सकता पापा करता हूं करता हूं देख्या ओम प्रकाशी आप हमारे साथ ऐसा नहीं कर सकते हैं और तुम देखो अगर तुमने मेरी बेटी से शादी तोड़ी ना तो जो बात